ugc net परीक्षा का कल रिजल्ट जारी किया गया। ugc net की जून परीक्षा 2024 के लिए कुल 11,21,225 अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराए थे। इसमें से सिर्फ 6,84,224 कैंडिडेट ने ही परीक्षा दी। इसमें से 1,12,070 अभ्यर्थियों ने पीएचडी के लिए क्वालिफाई किया है। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए 53,694 उम्मीदवारों को सफलता मिली है। ugc net की जूनियर रिसर्च फेलोशिप यानी JRF परीक्षा में सफलता पाने वाले उम्मीदवारों को यूजीसी की तरफ से स्कॉलरशिप दी जाती है। इस बार 4,970 उम्मीदवार यूजीसी की जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए सेलेक्ट हुए हैं। ugc net JRF के तहत 2 साल के लिए हर महीने 37,000 रुपए की फेलोशिप दी जाती है। पहले जूनियर रिसर्च फेलोशिप के तहत हर महीने 31,000 रुपए दिए जाते थे, लेकिन पिछले साल विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने अपनी 572वीं बैठक में यूजीसी फेलोशिप योजनाओं के तहत दी जाने वाली फेलोशिप की राशि में संशोधन किया, जिसके बाद यह राशि बढ़ाई गई थी। इसी कड़ी में प्रयागराज नरवर चौकठा की रहने वाली सोनम तिवारी ने राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी नेट की परीक्षा उत्तीर्ण की है। इससे परिवार वाले काफी खुश हैं। पिता राधेश्याम का कहना है कि बेटी ने बहुत अच्छे नंबर से नेट की परीक्षा पास की है, तो बहुत खुशी हो रही है। आपको बता दें कि सोनम को असिस्टेंट प्रोफेसर का कार्यभार मिला है, इसके लिए उनको अच्छी वेतन भी मिलेगी।